बयाना में लगातार विद्युत तंत्र पर बढ़ रहे विद्युत भार व ट्रांसमिशन लाइन से मिल रहे कम वोल्टेज के बीच डिस्कॉम अधिकारियों को नियमित कृषि ब्लॉक बिजली आपूर्ति करना चुनौती से कम नहीं है। डिस्कॉम अधिकारियों द्वारा लोड मैनेजमेंट कर प्राप्त हो रही बिजली को ब्लॉक वाइज किसानों को उपलब्ध कराई जा रही। फीडर को वाइस ब्लॉक में ऐसे निर्धारित किया हुआ है जिससे सभी ब्लॉक में लोड 33 केवी लाइन पावर ट्रांसफार्मर व 132 केवी बिजलीघर पर समान रहे। शनिवार को 132 केवी नदबई बयाना लाइन में तकनीकी खराबी के कारण बयाना रुदावल क्षेत्र की विद्युत आपूर्ति दिन में बाधित रही, जिस कारण सभी उपभोक्ताओं को बिजली में व्यवधान उत्पन्न हुआ। शनिवार साय पाँच बजे जैसे ही नदबई से विद्युत आपूर्ति बहाल हुई तो तरसुमा बिजलीघर से निकल रहे 11 केवी फीडर कोट की बिजली फाल्ट के कारण बंद हो गई, जिससे 40 के गाँव के 800 उपभोक्ताओं की बिजली बाधित हो गई। बिजली घर कर्मचारी की सूचना पर कोट फीडर इंचार्ज वीर सिंह लाइन ने इन लाइन की लाइन पेट्रोलिंग में समय लगा। वह रात में तार टूटने की लोकेशन तरसुमा कोट की पहाड़ी में मिली। पहाड़ी में जंगली जानवर के डर को देखते हुए बयाना एक्सएन विवेक शर्मा के निर्देशन में टीम बयाना से भेजी गई। रात टीम को रात व कच्चा रास्ते की वजह से तार टूटने की वजह से समय लगा और 10 बजे कार्य चालू हुआ। रात सवा बारह बजे कार्य पूर्ण होने पर लाइन की जांच कराई गई, जो सही होने पर फीडर के उपभोक्ता को पानी व अन्य सामान जरूरी कार्य के लिए बिजली दी गई। टीम में फीडर इंचार्ज वीरी सिंह, प्रमोद धाकड़ आदि मौजूद रहे।
अपने बयाना और रुदावल क्षेत्र की विद्युत आपूर्ति एक सौ बत्तीस की लाइन नदबई से की जा रही है। कल शनिवार में तकनीकी खराबी आने के कारण सुबह से ही लगभग साढ़े आठ से विद्युत आपूर्ति बाधित हुई और उसके बाद पाँच बजे रिस्टोर हुई। अपना तरसुमा बिजली घर से कोट फीडर है, जिस पर लगभग चालीस गाँव है और आठ सौ उपभोक्ता है। ये फीडर भी सत्तर किलोमीटर में डाक क्षेत्र में छितरा हुआ है और शाम को पाँच बजे सप्लाई चालू की तो लाइन फॉल्ट होने की वजह से सप्लाई चालू नहीं हो सकी। उसके बाद लाइनमैन द्वारा पेट्रोलिंग की गई और रात को ये लोकेशन आइडेंटिफाई हुई कि तरसुमा और कोट के बीच में जो पहाड़ी है वहाँ पे कोई तार टूटा है, लाइन डैमेज हुई है। उसको देखते हुए, क्योंकि सुबह से ही बिजली कोट फीडर के चालीस गाँवों को नहीं मिल रही थी, उसको देखते हुए रात को मैंने यहाँ से टीम गठित की। क्योंकि उस एरिया में जंगली जानवर का प्रकोप ज़्यादा है तो इसको सुरक्षा की दृष्टि से भी देखते हुए यहाँ से टीम भेजी गई। लाइनमैन में टीम मौके पर पहुँचे और कनिष्ठ अभियंता नितिन ठाकुर जी के नेतृत्व में ये कार्य कराया गया। ये लगभग सवा बारह बजे लाइन दुरुस्त हुई और उसके बाद में पानी या अन्य दिनचर्या कार्यों के लिए विद्युत आपूर्ति बहाल की गई और उनको विद्युत आपूर्ति दी गई। अभी क्योंकि सर्दी का समय है और वोल्टेज की भी दिक्कतें आ रही है, तो इसको देखते हुए मैंने निर्देश दिए हुए हैं कि अधिकारी कर्मचारी अलर्ट मोड पर रहें, ना केवल दिन में बल्कि रात को भी बारह एक बजे तक लोड मैनेजमेंट करें और यथासंभव उनको छः घंटे किसान को बिजली देना सुनिश्चित करें। विवेक शर्मा, एक्शन जयपुर डिस्कॉम, बयाना।